Hello students, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन बच्चों ने हरियाणा बोर्ड में रीचेकिंग या री-इवैल्यूएशन का जो फॉर्म फिल किया था वो रिज़ल्ट कैसे देखें। रिज़ल्ट जो है आपका दो दिन पहले आ गया है। मैं इस वीडियो में कुछ बच्चों को अगर नहीं पता रिज़ल्ट आया है तो वो मैं बता देता हूँ रिज़ल्ट आ गया है। चेक कैसे करना है वो भी मैं बताऊँगा। और इनमें जब आप रिज़ल्ट चेक करोगे तो आपको हो सकता है अंडर प्रोसेस लिखा है, तो उसका क्या मतलब है और वो होता क्या है वो सारा इसमें मैं बताने वाला हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। और अगर कोई किसी कोई परेशानी है तो कमेंट भी कर दें, उसका सोल्यूशन शायद मैं बता सकूं। तो चलिए हम बात करते हैं कि आप रिज़ल्ट कैसे चेक करोगे। तो आपको गूगल में आ जाना है और HBSE जो है टाइप कर देना है। जैसे ही आप टाइप करोगे तो फर्स्ट जो आपके पास लिंक आएगा इसको ओपन कर देना है और एंटर वेबसाइट में चले जाना है आपने। फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल जब आप करोगे तो यहाँ पर आपको एक ये आइकन दिखेगा, rechecking revaluation secondary H U S senior secondary, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और आप एक नए पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर देखिए बोला गया है for result enter your details, result देखने के लिए आपके विवरण दर्ज करें। तो आपके पास एक केस नंबर जो है वो आया होगा, आपको वो यहाँ पर एंटर कर देना है। और जैसे ही वो आप एंटर करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर एक कोड दिखेगा, ये कोड आपने यहाँ पर डाल देना है और फिर आपको प्रिंट रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। अगर तो आपका रिजल्ट आया होगा तो वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आपको एक रिजल्ट चेक कर कर दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ एक नंबर, उसके बाद मैं कोड फिल कर देता हूँ। जो कोड है वो है थ्री सी यू एन सी. जैसे ही आप ये फिल करोगे प्रिंट रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए जो इस बच्चे का रिज़ल्ट है वो अभी नहीं आया है, लिखा आ रहा है रिज़ल्ट अंडर प्रोसेसिंग। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जो आपका रिज़ल्ट है वो अभी अपलोड नहीं किया गया है, वो आने वाले एक दिन में, दो दिन में या वीक में या दो वीक में आपका जो है डाल दिया जाएगा। और आप जिसका भी रिज़ल्ट अंडर प्रोसेस लिखा है ना, उसका जो सोल्यूशन है वो यही है कि आप बार बार इसको वेबसाइट को चेक करते रहें। वो एक दो दिन में या फिर एक वीक में या दो वीक में कभी ना कभी आपको देखने को मिल ही जाएगा। तो इसका मतलब सिर्फ यही है, घबराएं ना कि भाई आपका रिज़ल्ट तो आया ही नहीं है, पता नहीं क्या हो गया ये तो। तो इसका मतलब यही है कि रिज़ल्ट जो है जल्दी ही डाल दिया जाएगा। तो ये इसका सोल्यूशन है। इस तरह से आप जो है चेक कर सकते हो अपने रिज़ल्ट को। तो इस वीडियो में मैं यही बताना चाहता था। Thanks for watching this video.